दोस्तो नमस्कार आदाब सत्रियकाल नियोज क्लिकक के कारिटर मन्यूज मन्थन के साथ मैं उर्मिलेश संसत्र के दोनों सद्रों की जो कारवाई है वह ओने शितकाल की लिस्थगीत हो गई मानसून सत्र का समापन हो गया लेकिन दोस्तो संसदिय इतिहास में भारत के मानसून सत्र जो अपेक्षात्र छोटा था संचिप्त था बहुत लंबा नहीं था लेकिन वो बहुत बड़ी खाटना के रूप में दर्ज हो गया इसलिए नहीं कि कोई बहुत महानतम काम हुए है ठीक है जब भी सत्र बुलाए जाता है तो कुछ अच्छे महान काम होते हैं और कुछ दुर्भागे पूर्ण भी होते हैं कुछ ऐसे भी काम होते हैं जो इतिहास में दर्ज हो जाते हैं अपने विवादों के कारण अपनी जो उसकी खासियत है उसमें कहीं न कहीं कोई ऐसी बात होती है जो संसदी परंपरा के हिसाब से बहुत शांदार जिसको नहीं कहा जा सकता बहुत शांदार नहीं कहा जा सकत तो वैसा ही कुछ इस सत्र में हुआ है जो सबसे दुर्भागिपूर्ण जो बात हुई है कि इस बार लोकसभा का ए और राजिसभा के तीन सदस्य निलंबित किये गए लोकसभा के जो सदस्य है आम आदमी पार्टी के एक मात्र सदस्य रिंकु जी सुशील कुमार रिंकु वो उप्चुनाव जीत कर आए है उनका कारेकाल जाहिर है संचिप्त भी रहेगा उनको भी पूरे सत्र के लिए लोकसभा से बाहर कर दिया गया क्योंकि उन्होंने जो दिल्ली का दिल था उसे फार दिया था और बिखेर भी दिया था अल्टीमेटम दिया जा सकता था उनको चेताव नहीं दी जा सकती थी उनको शिकायत उनकी दर्ज की जा सकती थी लेकिन उनको पूरे सत्र के लिए बाहर कर दिया गया चलिए वो तो अपनी जगा है लेकिन राज सभा में जो हुआ वो अभूत पुर्व है और फिर मैं अंत में आऊंगा लीडर अफ अपोजिशन के बारे में लीडर अफ अपोजिशन के बारे में इसलिए मैं अंत में आऊ और आम आदमी पार्टी के ही रागो चड़ा इन दोनों को बरखास्त कर दिया गया, इन दोनों को निलंबित कर दिया गया और ये अनिश्चित काल के लिए, पहले संजे सिंग को सत्र के लिए किया गया था, लेकिन बाद में उनको भी अनिश्चित काल के लिए कर दिया गया, मैं अनिशित काल क्यों कह रहा हूँ ये कागज पर नहीं दर्ज किया गया है अनिशित काल शब्द क्योंकि उसमें जो दर्ज किया गया है वो यह है कि प्रिविलेस कमेटी के पास जाएगा इनका मामला प्रिविलेस कमेटी जब बैठेगी कब रिपोर्ट देगी जब रिपो ठीक उसी तरह से रागोचड़ा उनकी भी पहले संजर सिंग की सत्र की थी अब पूरे ओभी अने शितकाल के लिए हो गया रागोचड़ा का आलाप सडेन हो गया उनको तो एपियर होने का मौका भी नहीं मिला शुरू में लगा कि केवल प्रिविलेज कमेटी के सामने उनको होना होगा लेकिन ये भी हो गया आकरी दिन लेकिन जो लीडर अफ पोजिशन लोकसभा में अधीर अजन्जन्द चौधरी हैं उनको जिस तरह से निलंबित किया गया है और उनका भी मामला अनिश्यतकाल के लिए ही एक तरह से समझ लीजिए उनके उपर ये आरोप है कि उन्होंने प्रधान मंतरी मोदी का अपमान किया है क्योंकि उन्होंने सदन में कुछ ऐसे शब्दों का उचारण किया कुछ ऐसे शब्दों का उलेकिया जो इनको प्रधान मंतरी की गरिमा के लिए अनुप्यूक्त माना गया या खराब माना ग क्या वो अप्शब्द थे क्या वो अमर्यादित थे इसकी बहुत सारी अलग-अलग ढंक से व्याख्याएं की जा सकती है और संसदी मामलों के जानकार कर भी रहे हैं मीडिया में भी ये बातें आ रहे हैं हाना कि देश के मीडिया का एक बहुत बड़ा हिसा अब उस तरह की व्याख्याएं नहीं करता जिस तरह 2014 से पहले संसदी कारी की और संसदी कारिवाई की किया करता था अब तो Parliament Review भी आना बंद हो गया है जो Parliament Session का Review होता था वो भी बंद हो गया है लेकिन दोस्तो ये जरूर मैं कहूंगा कि Leader of Opposition को इस तरह से बाहर करना निलंबित करना इतिहास की पहली घटना है जहां तक मैं समझता हूँ जहां तक मुझे याद आ रहा है भारत में जब से स्वतंतरता के बाद Parliament चल रही है तब से मैंने किसी Leader of Opposition को निलंबित होते हुए कम से कम मैंने नहीं सुना है हो सकता है कि मेरा इतिहास ज्यान में कोई कमी हो अगर कमी होगी तो मैं इसको correct करूँगा भविश्य में लेकिन मैंने नहीं सुना है तो मैं समझता हूँ कि ये संसत ने और संसत को जो संचालित करने वाले लोग है और जो सरकार जो इस तरह के प्रस्ताओं को लेकर आई और संसती ये मर्यादा नैतिकता जिसकी दुहाई दी जा रही है कि इन ही कारों से ने इनको निलंबिच किया गया है उसके लिए भी दुर्भागी पोग है एक तो ये बात में कहना चाहता था जो इस पर हुआ है जिसको कम कहा जा रहा है क्योंकि अब तीन ऐसे मामले आ गए है कि बही CRPC को चेंज कर रहा है, IPC को चेंज करना है, Evidence Act को चेंज करना है तो सारा मीडिया का फोकस इस पर है और जाइर है बहुत महत्पूर वो खबर है उसमें हम कभी जरूर उस पर भी बात करेंगे आज हमने बस संचेप में ये बात कहा दी कि उसके बारे में भी ये कहा द्रोह का मामला, अब कहां ये जा रहा है कि राज द्रोह जो है, Britishers ने अपने फायदे के लिए किया ताकि भारत की कोई भी जो भारत के अवाम से कोई भी आवाज ऐसी ना आवे जो उनके शासन ब्योस्ता को चैलेंज करती हो, लेकिन दोस्तों राज द्रोह का भले ही वो बहुत इसाफे बनाया है, वो धारा हटा ली गई है उसकी जगाह 150 आई है, 125 waits इसमबहुता वो धारा है जिसको हटाया गया है और 150 द्रोह उसका जागहा होगी लेकिन आपको मैं बताउं कि उससका जो धारा है और बढ़ा दिया गया है, इतना भयानक बनाया गया है कि वो वो महाराजद्रोह बन गया है और भारत सरकार जो मौझूदा सरकार है भारती जन्ता पार्टी की वो कह रही है कि हमने तो बहुत उधार बनाया है हमने अपने इथास के हिसाब से बनाया है राज़रोग के धारा उससे एक हजार गुना कड़ी है क्योंकि टेली कम्मिनिकेशन आपके भाव भंगिमा आपकी सोच आपका मज़ाथ आपका जोक कुछ भी राज़रोग के दारे में आ सकता है अगर किसी को फील हुआ किसी बड़े आदमी को कि आपने उसका आप मान किया ह आपने राजसत्ता को इस माध्यम से चुनोती दी है या आपने अलगावाद को मजबूत किया है आपने ऐसे लोगों को मजबूत किया है और ऐसे अनेक प्रावधानों की मैं वियाक्या कर सकता हूँ लेकिन आज मेरा वो विशह नहीं है क्योंकि इससे पार्लामेंट के बारे में जो मैं बातें करना चाहता हूँ आज वो कम हो जाएंगी आज हम पार्लामेंट पर फोकस करेंगे कि जो ये सेसन रहा कैसे बहुत पूमाना का उसमें उनको सजा हुई उस सजा के कारूं की मेंबर्सकी फॉरं चली गई 26 गंटे के Anda कुछ दिनों के अंदर मकां चला जया के लिए झाना पड़ा झाना ठाथ पूरा का पूरा संस्ती परिसर का महुल और मुझे ऐसा लगता है कि पहले परिस पूछ योजना चल रही थी कि कैसे headlines management किया जाए तो राहुल गांधी को headline में सबसे उपर रहने से वंचित करने के लिए एक और मामला सामने आ गया और वो मामला क्या था वो मामला था कि उनकी party को और media के section को तरह तरह की विबादों में घेर लिया गया अनाप्छनाप बाती की गई और तो और अगले कुछ समय के बाद उन पर flying kiss का आरूप लगाया गया और वो आरूप भी सदन के अंदर लगाया गया लेकिन दिल्चस्ट बाती आया कि 22 सदस्यों के signature से महिला सदस्यों के signature से एक delegation जो है ग्यापन देने चला गया speaker को और उस ग्यापन पर भारती जंता party की एक member ने का दिया कि उन्हें तो दिखाई भी नहीं पड़ा उन्होंनों यह से देखा नहीं तो इतना हास्यासपद है flying kiss का यह मामला कि मुझे लगता है कि राहुल गांधी से राहुल गांधी कुछ और कर रहे हो या ना कर रहे हो लेकिन भारती जंता party की और सरकार की घाव बहुता ब्रह्मांड की सबसे बड़ी party होगी अगर ब्रह्मांड में और भी party कहीं है तो headlines management का कोई मुकाबला उनका नहीं है जिस तरह एक मुद्दा आता है उस मुद्दे को अगर कहीं उनके खिलाब जा रहा हो तनिक भी जा रहा हो तो foreign headlines बदलने में वह एकदम लग जात करें और इस मामले में हमने चुना है प्रोफिसर मनोज कुमार जा को जो रास्वी जनतादल के सांसद हैं लेकिन उसे महत्पूर्ण बात यह है कि वह बहुत पड़े लिखे और मुखर व्यक्ति हैं दिली विश्वी देले के प्रोफिसर भी हैं तो हम उनसे बात करेंगे कि पार्लेमेंट के सेशन में इस बार जो कुछ हुआ है और देश की राजनीत को जो प्रभावित करने वाला है उन मसलों पर उनकी क्या रहा है ऑनोजी संसद का जो मानसून सत्र है जो खतम हुआ है बिल्कुल ताजा-ताजा सब कुछ है आपके दिमाग में सरकार इस बार सत् होस्टाइल कह सकते हैं आम तोर पे विपक्ष जो है खासकर जब चुनाओ नज्दी काता है तो वह ज़्यादा एग्रिसीव होता है सरकार पर सकता पक्ष पर इस पर सरकार ज्यादा रही है क्या समझते हैं क्यों ऐसा है और कैसे आप देखते हैं विपक्ष के रोल को भी और स जबाब नहीं था औल पार्टी मीटिंग में हमने सलाह दी थी ग्रिय मंत्री जी एक कदम नहीं चले फिर बीच में इंडिया नाम के इस गटबंधन का भी निर्मान हुआ यह दोनों चीजें उन्हें रैटल कर गई तो पुलिटिकल यह आप अगर रैटल होते हैं तो आपके बिवहर में वो कम से कम सदन के अंदर नहीं दिखना चाहिए जिसे आप आकरमक्ता कहते हैं वो उसको उन्होंने शील्ड की तरह इस्तेमाल करने का की कोशिश की कि चुकि आपके सवालों का हमारे पास जवाब नहीं है लेकिन हम यह आकरमक्ता के माध्यम से आपको जो हम आपको उसको उठाने में अवरोध उत्पन करेंगा सस्पेंशन जो इतनी भारी संख्या में इस पार हुए क्या उसको अपोजिशन ने विजुलाइज नहीं कि यानि पहले अंदाज नहीं था कि ऐसा हो सकता है देखिए मैं आपसे इस पस्ट कहूँ परलेमेंटरी डिम लबाब इस प्रकार कर रहता तो मैं समझता हूं टूजी के माध्यम के दौरान तो बीजेपी का कोई भी एमपी नहीं बचता हर कोई सस्पेंड होता सस्पेंशन अतिरेक की चीज़ हुआ करती है मैं तो बार-बार हमने अंदर भी लिख करके भी कहा है कि पीठ के अधिकार जो पीठा सीन है चाहे लोग सभा में हो राजे सभा में हो उन्हें हमेशा यह स्मरन करना होगा कि फ्रैग्मेंटेट पॉलिटिक्स का जो दौर होता है उसमें उन्हें रूल बुक से उपर उठ करके वो विवस्थाएं बहाल करनी होंगी जहां पक्ष और विपक्ष दोनो लोग बैठते हैं चाय पीते हैं सब डिस्रप्ट हो गिया तो घर चले जाते हैं नहीं साब डिस्रप्शन एक्स्ट्रीम स्टेक होता है वेल में कोई नहीं जाना चाहता लेकिन अगर बात सुनी नहीं जाएगी अगर गौर नहीं किया जाएगा विपक्ष के सरोकारों पे क बेरास्ता बचता है क्या। बीर चर्चा उती है, इसमें कोई दोराह नहीं है। लेकिन इस बार लोक सभा केंडर में रहा। तो उसमें आम तोर पे एक इंप्रेशन है की विपक्ष जो है। अच्छे कुछ वकता जरूर थे। लेकिन विपक्ष जो है कमजोर पड़ा, विपक्ष डिफेंसिब सनजर आया, विपक्ष जो है जिस तरह उसको impact डालना चाहिए था मानिपूर की घटना को लेकर, overall government की विफलताओं को लेकर, वो कुछ अच्छे भाशन जरूर हुए, लेकिन कहीं न कहीं वो कोई कमजोरी है, वो मैं नहीं जानता कि, वो क्या है, कुछ लोग कहते हैं कि राहुल गांदी का, चुकि उतना इंप्रेसिब भाशन, पिछले सत्र जैसा नहीं रहा इस बार, बहुत लोग निराश हुए, तो क्या इन चीजों का असर पड़ा है, कैसे आप देखते हैं? मंतरी जी को सुनने के लिए, अब श्वास प्रस्ता हो लाना पड़ेगा, पहली चीज, दूसरी चीज, मनिपूर को ले करके, अगर हम सब जो देख के आया हैं ना, बोलते थे, और मुश्किलें पड़ते हैं, हम जानते हैं, यह मामला संवेधन शील है, इसलिए आप गौर आई, अनिम्प्लाइमेंट इसकी वज़े से नहीं लाए थे, उस सारे मुद्धे तो हाई, मनिपूर को ले के आए, और उसमें एक सीमा के बाहर जाना मैं समझता हूँ कि उचित भी नहीं होता, इस प्रस्ताव पर जो आखरी दोर का अगर आप देखें, चौन, अचानक व पक्ष और जब वाक आउट कर गए, तो उन्होंने मनिपूर पर जो बोला, अब जो बोला हो सकता है करविन सिंग नहों, हो सकता है उसमें उतने तथे नहों रहे हों, बचते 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 बोले ताकि लगे भी कि बोल रहे हैं और नहीं बोलें कुछ, लेकिन जो प्रदानमंत्री जी बोलते रहे हैं, प्रदानमंत्री जी के अपने अस्तर से भी उनका वो भाशन उस दिन, मतलब मैं साफ कहता हूं, मैं मनिपूर के रिलीफ कैंप्स में गया था, महलाय बच्चे वहां टीवी सेट्स के सामने बैठे होंगे, सुनने के लिए कि प्रदान मतलब मैं बता रहा हूं, मुझे बेहत कस्ट हुआ, अगर मुझे कस्ट हुआ और मनिपूर में जो उसका मेसेज गया है, वो आप लोगों को कुद भी पता चलेगा, उसके बाद विपक्ष के पास कोई विकल बचाता, अतीती जीवी बन रहे हैं, कि इस साल में ये हुआ थ और प्रधान मंत्री जी ये भूल गए कि वो देश के प्रधान मंत्री है, लेकिन हमिशा का भाशन अगर देखा जाए ओवराल तो वो ज्यादा इंपक्ट नहीं नहीं इंपक्ट करने नहीं बैठा हूं, मैं बैठा हूं कि मनिपूर के लोगों को जो संदेश चाहिए था, वो मिला, नियायका की गारंटी नहीं मिली, मनिपूर के लोगों को हीलिंग चाहिए थी, मिली, नहीं मिली, ये जो वाट अबाउट ड्री है, कभी ऐसा हुआ था कि एक फोर्स दुसरे फोर्स के किलाफ एफाई यार कर रही हो, इस तरह की परिस्तितिया है, अता विपक्ष के पास, उस उपहास, जहां अटाहस हो रहा है, नारे लगवाये जा रहे है, मोधी, मोधी, सुरू में लोगों ने का, इंडिया, इंडिया, तो व्यक्ति बनाम देश सब बनता जा रहा था, कोई विकल्प नहीं बचाता सर, क्योंकि अगर वाक आउट नहीं करते, तो शाय चार-चार सस्पेंशन हो गए, तो आखिर कहां जा रहा है, देश की राइनीत किदर है, और उसमें विपक्ष का रोल अप क्या है, देखे, हम लोगों को सर बहुत सिले से सोचना होगा, हमारे एक साथी है, विवेक तंखा जी, उन्होंने एक पत्र भी लिखा है, और जैसे इंग्लैंड में एक दिन होता है विपक्ष को समर्पित, विपक्ष ही मैनेज करता है, एजेंडा वगेरा सब कुछ, कुछ उस तरह की विधा, कुछ उस तरह के उपकरण लाने होंगे, सर हम चूक रहे हैं अपनी परलिमेंटरी डिमाकरसी में, परलिमेंटरी डिमाकरसी का ये नहीं होता कि रूल का आदर करते हुए जुबान पे पट्टी बांध के रखो अगर मनीपूर पर कुछ हो रहा है रूल का मतलब होता है कि इस फ्लेक्सिबल एनफ टो एकमडेट एवरीवन वो चीज हम चूक रहे हैं लोग सभा में भी और राजे सभा में भी आपके जो स सुने देखने वाले होंगे क्या वो suspension नहीं संजय सिंग कर सस्पेंशन मैं गवा हूँ 167 को ले करके हमारी लगातर मांग औरह थी वो आगे बढ़ गयें विल में पहली बार कहिं क्या संजय सिंग कि या कोई भी, मैं बार बार कहता हूँ कि जब कभी सक्ता पक्ष इस प्रकार की हरकतों पे आए, उन्हें अपना बेभार पुराना देखना चाहिए, मैं यह नहीं कहता हूँ कि डिस्राप्शन, लॉलेस्नेस ओनी चाहिए, बिल्कुल नहीं, लेकिन अगर आप कॉरिडोर जो जनदा का सर्वच संस्था है सर्वच संस्था है डिमकरीसी में, क्या वहाँ भी उसका reflection है, वो भी अविवेख्ध हो रहा है जिस तरह समाज में गायब हो रही है डिमक्रीघूर अब बिल्कुल आपने बिल्कुल वह बात कही जो जिस पर मैंने लिखा भी और आपके सर अब इसको दुरुस्त करने के लिए संसत की बाहर भी प्रयास करने होंगे संसत के अंदर शुक्रिया मनुजी नमस्कार तो दोस्तो आज हमारा कारिक्रम कैसा रहा आप जरूर बताएंगे तो आज इतना ही नमस्कार आदाब सथ्वियकार झाल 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 झाल